क्या बंद होने वाले हैं 100, 10 और 5 रुपए के नोट? मैं हूं आपके साथ तमन्ना सैफी। आपने सुना होगा जब से नेताजी सुभाष चंद्र बोस की 125वीं जयंती पर 125 रुपए का नया सिक्का आया है और साथ ही साढ़े तीन सौ रुपए का भी नया नोट आया है, तब से 100, 10 और 5 रुपए के नोट को लेकर एक खबर वायरल हो रही है, जिसमें कहा जा रहा है कि रिजर्व बैंक ऑफ India जल्द ही इन नोटों को चलन से बाहर कर सकती है। दावा किया जा रहा है कि मार्च के बाद अब RBI इन सभी नोटों को चलन से बाहर कर सकती है। लेकिन आपको बता दें कि पीआईबी फैक्ट चेक में ये खबर बिल्कुल फेक साबित हुई है। पीआईबी फैक्ट चेक ने ट्वीट कर ये दावा किया है कि ये खबर फर्जी है, RBI ने ऐसी कोई घोषणा नहीं की। रिजर्व बैंक ऑफ India ने भी स्पष्ट किया है कि 100, 10 और 5 रुपए के सभी पुराने नोट वैध हैं और वो चलन में बने रहेंगे। इन्हें चलन से हटाने की फिलहाल RBI की तरफ से कोई योजना नहीं है। आपको बता दें कि पीआईबी भारत सरकार की नीतियों, कार्यक्रम और उपलब्धियों के बारे में समाचार पत्रों और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को सूचना देने वाली एजेंसी है। पीआईबी ने सलाह दी है कि कोरोना संकट की घड़ी में जब भी खराब हालात बने हैं तब ऐसी फेक न्यूज सोशल मीडिया पर आती हैं। ऐसे में सोशल मीडिया से वायरल हुई किसी भी खबर पर भरोसा करने से पहले आप ऐसी सभी सूचनाओं को अच्छे से परख लें ताकि आपको परेशानी ना हो। फिलहाल के लिए बस इतना ही। तमाम खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।